ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। अगर आपके घर में पैसों की बहुत ज़्यादा ही कमी है तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से ही सुन के आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बस आपको क्या करना है, दो पत्थर लेने हैं, उस पर थोड़ा सा दूध चढ़ाना है और आपकी पैसों की समस्या दूर होगी। थोड़ी सी काम और आपका आपको करने हैं, कैसे करना है बताऊँगा, लेकिन सबसे पहला काम आप लाइक कर दो और आवाज़ पहली बार आप सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना। ठीक, देखो स्क्रीन पर क्या दिख रहा है, ये है नारियल। आपको क्या करना है, इस तर, ये वाला नारियल लेना है। एक पानी वाला नारियल होता है वो नहीं लेना आपको, एक पीने वाला नारियल होता है वो भी नहीं लेना। ये इस तरीके से नारियल लेना, सूखा नारियल, ठीक है। देखिए अगर वो वाला समझ में नहीं आ रहा तो ये वाला देख लो, इस तरीके से ले लेना, ठीक। क्या करना, उसके बाद इस नारियल को आधे से तोड़ लेना। जब आप आधे से तोड़ोगे तो कुछ इस तरीके से नारियल आपको दिखेगा, ठीक। फिर दूसरा काम क्या करना, दूसरा काम करना आप पंजीरी बनाना। अब पंजीरी का हो क्या होता है, देखो हमारे यहाँ जब कथा वगैरह होती है ना तो प्रसाद वितरण के लिए हम पंजीरी बनाते हैं। पंजीरी कैसे बनाते हैं, आटे को हम अच्छे तरीके से भून लेते हैं, उसमें घी डालते हैं, उसमें फिर नम सॉरी नमक नहीं, उसमें चीनी वगैरह डालते हैं, तो ये पंजीरी बन जाता है। वही पंजीरी आपको इस नारियल में जो आपने आधे से तोड़ा है दोनों में भर लेना अच्छे तरीके से। भर करके फिर से इन दोनों को आपस में पैक कर देना। जब पैक करोगे तो फिर इस तरीके से कुछ दिखने लगेगा, ठीक। आपको फिर क्या चाहिए, अभी देखो वीडियो खत्म नहीं हुआ, ध्यान से सुनना वरना फिर बहुत पूछते हो आप लोग। इस तरीके से हो जाएगा। फिर क्या करिएगा, फिर क्या करना, आप लेना मौली। मौली क्या होता है, जो हम अपने हाथ में रक्षा सूत्र बांधते हैं ना, देखो इस तरीके से कुछ होता है मौली। मौली को क्या करना, इस नारियल पे अच्छे तरीके से लपेटना। और कब लपेटना, ऐसा नहीं किसी एक जगह खड़े होकर लपेटना शुरू कर दिया, नहीं, आप लपेटना किसना का, भगवान श्री काशी विश्वनाथ का स्मरण करते हुए और अपना नाम और अपना गोत्र बोलते हुए वो जो मौली है इस नारियल पे बहुत अच्छे तरीके से लपेट देना। लपेट देना ग्यारह बार, इक्कीस बार, जितनी आपकी इच्छा हो अच्छे से लपेट देना। जब लपेटना तो भगवान श्री काशी विश्वनाथ का स्मरण करना और दूसरा काम करना, अपना नाम और अपना गोत्र भी ज़रूर बोलना, ठीक है। इतना काम कर लिया। अब समझना तीसरा काम कौन सा करना है, आपको जाना है पीपल पेड़ के नीचे, ठीक है। पीपल पेड़ के नीचे जाना और यहीं पीपल पेड़ के आसपास थोड़ी दूर की एरिया पे कहीं पर गड्ढा खोदना थोड़ा सा इस तरीके से। अब ये तो मैंने बहुत बड़ा गड्ढा दिख रहा है आपको, इतना बड़ा गड्ढा नहीं खोदना, इतना बड़ा गड्ढा खोदना ताकि वो नारियल बस उसमें आ जाए। इस तरीके से गड्ढा खोदना पीपल पेड़ के पास, और इसमें जो आपने नारियल पे मौली लपेटी है, आपको फिर से उसी मौली को, उसी नारियल वाली मौली को आराम से इसी में रख देना है और इसके ऊपर से मट्टी वगैरह पाट करके और इसके ऊपर दो चार पत्थर रख देना। पत्थर क्यों कहा जाता है रखने के लिए, क्योंकि आपको याद रहे कि मैंने कहाँ पर अपना नारियल को दबाया है ज़मीन के अंदर, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद क्या करना, उसके बाद आप अपने घर चले आना। दूसरे दिन क्या करना है, दूसरे दिन फिर से जाना उसी जगह पे जहां पे आपने नारियल को दबाया है। आपको फिर अपने साथ लेके जाना है एक लोटा दूध अब पूरा, और उसके बाद आपको लेके जाना है एक लोटा आ, पानी, शुद्ध पानी लेके जाना। सबसे पहले उसी जो आपने पत्थर रखा है उसके ऊपर भगवान श्री काशी विश्वनाथ का नाम लेते हुए आपको वह दूध सबसे पहले समर्पित करना है। और दूसरे नंबर पर क्या करना है, उसी पत्थर के ऊपर आपने जो जल लिया है, शुद्ध जल, उस जल को भी समर्पित कर देना है। बस इतना ही काम आपको करना है, आपकी सारी समस्याएं पैसों से संबंधित दूर होंगी। देखो ये जो उपाय था ना, ये था कि पितृदोष जिसको लग जाता है ना, उसके घर में ऐसी समस्या होती है, है ना, लक्ष्मी नहीं आती है, पैसा रुकता नहीं है। तो आपके घर में लक्ष्मी से संबंधित अगर कोई पितृदोष होगा तो इसको करने से वो दूर हो जाएगा। ठीक है, आपके लिए एक छोटा सा काम यह है कि आपको नीचे कमेंट में बताना है कि काशी विश्वनाथ, भगवान श्री काशी विश्वनाथ का मंदिर कहाँ पर है, नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। ठीक, तो वीडियो पसंद आई है तो एक बार लाइक कर देना। कोशिश की है मैंने थोड़ा सा अच्छा समझाने की, तो पसंद आया करे तो लाइक किया करिए। आवाज़ पहली बार आप सुन रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब करना, फोन पर बातें करने के लिए आके मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, the natural planet one zero eight. ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।